आयो बच्चों, आयो नानी सुनाएगी कहानी एक कववे और एक बगुले की कहानी का नाम है करते होसो कीजिये एक कववा था, वे रोज नदी किनारे चाता था और बगुले के साथ बैठता था धीरे धीरे दोनों में दोस्ती हो गई बगुला मचलियां पकरता और कववे को खिलाता बगुला नई नई धंक से रोज नई नई मचलियां पकरता रहता कोवे को हर दिन नया नया भुजन मिलने लगा बगुला असमान में उड़ता उचा और उचा उड़ता निगा उसके बराबा नीचे रहती मचली को देखते ही वे सर सराते हुआ नीचे आता अपनी लंबी चोंच पानी में डुबाता और पैर उचे रखकर जट से मचली को पकड़ कर किनारे पर आ बैठता कोवा ये सब देखता उसका भी मन ये हुआ कि वे भी ऐसा क्यों ना करे तो सोचने लगा चलूँ मैं भी ऐसा ही करूँ इसमें कौन सी बड़ी बात है उपर उड़ना है निगा नीचे की तरफ रखना है मचली देखते ही नीचे आना है चोंच फिला कर पानी में डालना ओंधा सिर करकर पैर उपर की तरफ रखना मचली पकड़ में नहीं आएगी तो आखिर जाएगी कहा सब कुछ सोच विचार कर एक दिन कववा आसमान में उड़ा बहुत उचा उड़ा पर आखिर कार वे कितना उचा उड़ सकता था इसी बीच उसे पानी में एक मचली दिखाई पड़ी कववा सरसराता हुआ नीचे उतरा पैर उचे रखे और चोंच नीची फूर्ती सेवे मचली को पकरने के लिए जपटा पर मचली वहां से खिसक गई और चोंच चोथी काई में उलज गई पैर उचे रह गए कववा छट पटाने लगा उपर आने की बहुत महनत करी पर सिर्टो पानी की अंदर ही था और बडूपता ही चला गया इसी बीच बगलवा वहां पहुंचा बगुले को बहुत दे आई उसने बड़ी मुश्किल से कववे को पानी के बाहर खींच लिया और कववे से कहा करना हो सो कीजिये और न काद कीजिये कग सिर्फ रहे सवार में उचे रहे पग करना हो सो कीजिये और न कीजिये कग सिर्फ रहे सवार में उचे रहे पग उस दिन से कववा समझ गया कि बगुले की नकल करना वह भूली जाए बच्चो पिछली पहेली थी हरा हूं पर पत्ता नहीं पालतू हूं पर कुत्ता नहीं नकल्ची हूं पर बंदर नहीं भूजो मेरा नाम सही हरा हूं पर पत्ता नहीं पालतू हूं पर कुत्ता नहीं नकल्ची हूं पर बंदर नहीं भूजो मेरा नाम सही इसका जवाब है तोता चलो अब अगली पहेली दो अक्षर की में बहना उल्टा सीधा एक रहना इसका जवाब जाने के लिए अगली कहानी देखे राजा और चार तुटुलाती रानिया झाल एक रहना और चार तुटुलाती रानिया कि यझा एक राज़, उगल चाओका इंपते। यझा प्ड़ू के राज़, रानिया टुटुलाती रानिया